हेलो मेरे स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग और कैसे चल रही है आपकी study. सबसे पहले आप सभी बच्चे का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, क्योंकि आप सभी बच्चे ने जो बेइम्तिहा प्यार दिखाया है इस चैनल पे और आप लोगों ने जो सपोर्ट किया है, सिर्फ और सिर्फ इस वजह से आज अपने यूट्यूब फैमिली मेंबर में एक लाख से भी ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। ये सब तभी पॉसिबल हो पाया जब आप लोगों ने सपोर्ट किया। और मैं यकीन दिलाना चाहता हूं, मैं ये वादा करता हूं आप लोगों से कि जितना बेहतर कंटेंट अभी तक आप लोग को मिलता आया है, इससे भी बेहतर कंटेंट आपको फ्यूचर में मिलेगा। जिस उम्मीद, जिस भरोसे के साथ आप इस चैनल पे मेरे साथ जुड़ते हो, ये भरोसा मैं, ये यकीन आपका हमेशा कायम रखूंगा और मैं अपने साइड से हर वो संभव कोशिश करूंगा जिससे कि आपका सिलेक्शन हो जाए, आप अपने मंजिल तक पहुंच पाओ। तो इस बेइम्तिहा मोहब्बत के लिए, इस सपोर्ट के लिए मैं सदा ही आभारी रहूंगा जो आप लोगों ने दिखाया है। अब बात करते हैं कि जो बच्चे इस टाइम 250, 220, 230, 260, 280, 300 के अप्रॉक्स मार्क्स सिक्योर कर रहे हैं या फिर 400 से लेस देन यानी 450, 330, ये सब मार्क्स रेंज में आप मार्क्स सिक्योर कर रहे हैं। अब सिर्फ और सिर्फ आपके पास 15 डेज के अप्रॉक्सीमेट बचा हुआ है। जैसे भी इस 15 डेज में गेम को चेंज करना है, ऐसा नहीं है कि इम्पॉसिबल है। देखो मैं बार बार बोलता हूं, कितना मेहनत करते हो ये मायने नहीं रखता है, किस वे में आप मेहनत करते हो ये बहुत ज्यादा मायने रखता है। आपको सिर्फ और सिर्फ तीन से चार काम करना है अगले सात दिन के लिए, जो मैं आपको यहाँ पे दिलाता हूं। क्योंकि अगर आप 300 के रेंज में ऑलरेडी पहुंच चुके हो, it means अपना सिलेबस आप अप्रॉक्सीमेट कंप्लीट कर चुके हो और मैक्सिमम बच्चे अपना सिलेबस अप्रॉक्सीमेट अभी कंप्लीट कर लिए होंगे। लेकिन फिर भी आप स्ट्रगल कर रहे हो 300 मार्क्स में। कई बार मन में ये थॉट होता है कि नहीं यार अब नहीं होगा। आपका लड़ाई अब किसी दूसरे से नहीं है, आपका लड़ाई अभी खुद से है। जब भी आप पढ़ने के लिए बैठते हो तो अननेसेसरी थॉट्स माइंड में आ जाता है कि यार सिर्फ और सिर्फ पंद्रह दिन बचे हुए, क्या अब ये हो सकता है, क्या ये पॉसिबल है? नहीं, माइंड डेविएट होकर उड़ते उड़ते कहीं और चला जाता है, फिर से वही थॉट्स आने लगते हैं, फिर आप पढ़ाई पे कंसंट्रेट करते हो। तो आपका लड़ाई सिर्फ और सिर्फ अब खुद से है। क्या ऐसा काम करना है, देखो कितने मार्क्स कहां से इंप्रूव होंगे उसके लिए जो सबसे इजी शॉर्टकट्स है, जो हजारों बच्चे ने फॉलो किया है और यकीनन वो अपना मार्क्स इंप्रूव किए हैं, वो शॉर्टकट्स मैं आप सभी को बताता हूं। सबसे पहला, क्या आपने एनसीईआरटी का समरी फिजिक्स में भी, केमिस्ट्री में भी, बायोलॉजी में भी फिनिश किया है? मैं यकीन के साथ बोल सकता हूं नहीं फिनिश किए हो अगर आप इस रेंज में मार्क्स सिक्योर कर रहे हो तो। सबसे पहले आप सभी बच्चे एनसीईआरटी का समरी मस्ट फिनिश करो, वो भी एक बार नहीं, कम से कम दो बार, क्योंकि मिनिमम 20 टू 25 क्वेश्चंस डायरेक्ट एनसीईआरटी के समरी से आते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में। किसी भी ईयर का आप क्वेश्चन पेपर चेक करके एक बार देख लेना, आपको मिनिमम 20 टू 25 क्वेश्चंस फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी को मिला के मिल जाएगा। तो अगर आपका एनसीईआरटी समरी पे फुल कमांड है, यानी 100 मार्क्स आप इंप्रूव कर सकते हो जो अभी तक आप नहीं कर रहे। सेकंड थिंग, क्या आपने लास्ट के टेन ईयर्स पीवाईक्यू को कम से कम दो बार प्रैक्टिस किया है? मैं यकीनन बोल सकता हूं अगर आप इस रेंज में मार्क्स सिक्योर कर रहे हो तो आप नहीं किए हो। तो लास्ट के टेन ईयर्स पीवाईक्यू आपको मस्ट प्रैक्टिस करना है। एंड don't worry, अगर आपके पास कोई study मटेरियल नहीं है तो अभी मैं बताऊंगा कि कहां से आपको फ्री में study मटेरियल मिलेगा और सारी चीजें एक ही जगह अवेलेबल होगा। तो आपको minimum two times NCR sorry PYQ practice करना है लास्ट टेन ईयर्स के, लास्ट थर्टी सिक्स ईयर्स नहीं बोल रहा हूं। लिमिटेड समय है, लिमिटेड क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना है, लेकिन उसको अच्छी तरह प्रैक्टिस करना है। एंड थर्ड नंबर, अगर आप इस रेंज में मार्क्स सिक्योर कर रहे हो तो यकीन मानो आपको फार्मूले पे फुल कमांड नहीं है, आप सभी फार्मूले को मेमोराइज करके नहीं रखे हो। तो शॉर्ट नोट्स के थ्रू या फिर माइंड मैप के थ्रू आप फार्मूले को मेमोराइज करना स्टार्ट कर दो। जब तक फार्मूला आपके पास नहीं रहेगा, जब तक आप फार्मूले पे फुल कमांड नहीं रखोगे, तब तक क्वेश्चन कैसे सॉल्व कर लोगे? क्योंकि फिजिक्स में कम से कम 25 से 30 क्वेश्चंस, केमिस्ट्री में 25 से 30 क्वेश्चंस, आपके बायोलॉजी में बोलो तो 60 के अप्रॉक्स क्वेश्चंस, मतलब टोटल हो गया 120 के अप्रॉक्स क्वेश्चंस, 30 30 प्लस 60, 120 के अप्रॉक्स क्वेश्चंस डायरेक्टली क्वेश्चंस आते हैं, डायरेक्ट, बहुत ज्यादा उसमें कुछ तामझाम नहीं रहता है। तो 120 क्वेश्चंस का मतलब कितना हो जाता है, 500 के अप्रॉक्स मार्क्स। अब इन 500 डायरेक्टली फार्मूले बेस्ड डायरेक्ट एनसीईआरटी के अलावा थोड़ा बहुत तो आप लोग अलग से किए ही रहते हो ना, तो 100 मार्क्स भी अगर आपको अलग से आ रहा है तो 600 को इजीली रीच कर सकते हो। तो ये थ्री मेन पॉइंट्स था एनसीईआरटी का summary, PYQ and short notes या माइंड मैप के थ्रू फार्मूले को अच्छे से मेमोराइज करना, कम से कम तीन बार उस फार्मूले को रिवाइज करना। अगर आप ये थ्री कर लेते हो विद इन सेवन डेज आपका इंप्रूवमेंट होगा और आप 600 तक रीच कर पाओगे। अगर आपको और भी कोई डिफिकल्टी आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। हाँ, ये सब मिलेगा कहाँ से? आप ksquare Official Telegram पे चाहिए, पिन कमेंट को चेक कीजिए, वहां से आपको लिंक मिलेगा जहां पे सारे फ्री मटेरियल्स अवेलेबल है। PYQ already physics chemistry biology का अवेलेबल हो गया, एनसीईआरटी अवेलेबल है, शॉर्ट नोट्स फिजिक्स के अपलोड हो गए, केमिस्ट्री बायोलॉजी का अभी अपलोड होने वाला है, तो अभी जल्द ही अपलोड हो जाएगा, मोस्ट प्रोबेबली आज या कल मॉर्निंग तक, तो आप लोग वो भी यूज कर सकते हैं।